हलो फ्रेंड्स मैं हो यासमीन बॉलिवर्ड आक्टर शारुक के फिल्म जीरो बुरी तरह फ्लॉप हुई थी फिल्म एक हफ्ते में ही बॉक्स आफिस पर ओन्दे मुद जा गिरी थी इस फिल्म से किंग खान को काफी उमीदे भी थी लेकिन ये फिल्म शारुक के करियर में एक बड़ी फ्लॉप साबित हुई वहीं अब इस फिल्म को लेकर एक हैरान करने वाली खबर सामने आ रही है जिससे जानने के बाद सल्मान और शारुक के बीच लड़ाई भी हो सकती है दरसल जब शारुक की फिल्म जीरो काट्रीना काफ को आफर हुई थी तब भाईजान ने खुद उनसे मना किया था कि वो इससे साइन ना करे शारुक खान से पहले ये फिल्म सल्मान खान को आफर हो चुकी थी और उन्हें पता था कि इसे केटरीना कैफ को कोई फायदा नहीं मिलेगा लगता है सलमान को पहले ही इस बात का अंदाजा हो गया था कि ये फिल्म फ्लॉप होगी इसलिए उन्होंने इस फिल्म के लिए किंग خان को रिकमेंट किया था साथी Kat को भी फिल्म ना करने की सला दी थी लेकिन उन्होंने इस सला को दर किनार कर King Khan के फिल्म साइन कर ली बतादी कि Zero में जहां शारुक ने एक बॉने का रोल निभाया था वहीं कैटरीना ने फिल्म में सुपर स्टार एक्टिस का कर्दार निभाया था खेर अब जो भी हो, देखने वाली बात तो अब ये होगी कि सल्मान की ये बात सुनकर शारुखान कैसे रियाग करते हैं वैसे आपको क्या लगता है? अगर सल्मान फिल्म जीरो में काम करते तो क्या ये फिल्म बॉक्स आफिस पर चल पाती या नहीं? हमें कमेंट करके जरूर बताएं